एक और जहां कोरोना वायरस को लेकर देश भर में दहशत का माहौल बना हुआ है और बिहार में भी लगातार मरीजों की संख्या में वृद्धि होती जा रही है। पॉजिटिव केस लगातार तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। पिछले एक सप्ताह में जो है, जो पहले इसके पहले एक महीने में जो छियासी केस थे वो पिछले एक सप्ताह में डेढ़ सौ का आंकड़ा पार कर चुका है। और इस तेज़ी को देखते हुए जिला प्रशासन और सरकार ने भी लगातार इसके लिए कई एहतियातन कदम उठाए हैं। और हालांकि हम आपको एक खबर यह बता दें कि भागलपुर मायागंज से एक अच्छी खबर आ रही है कि भागलपुर में जो चार पॉजिटिव केस भर्ती हैं तो उनके दो संपर्क में आने वाले जिस मरीजों के जिस जो भी संदिग्ध थे उनकी जो जांच हुई थी उनसे अधिकतर लोगों की रिपोर्ट निगेटिव आई है। सत्तासी लोगों की रिपोर्ट आज मायागंज अस्पताल में आई है जो निगेटिव है। सत्तासी के सत्तासी सभी निगेटिव हैं। और सदर अस्पताल में आए हुए जो कल भी बत्तीस मरीजों का रिपोर्ट आया था और आज भी बत्तीस मरीजों का रिपोर्ट आया और दोनों ही जगह ये लगातार जितने भी रिपोर्ट आए हैं सारे के सारे निगेटिव हैं। तो इसमें जो एक सौ सतहत्तर जो जांच के सैंपल गए थे उसमें से करीब डेढ़ सौ से अधिक रिपोर्ट अब तक निगेटिव आ चुके हैं। तो ये एक अच्छा संकेत है और इसको लेकर के लोगों में काफ़ी दहशत छाया हुआ था। ऐसा लग रहा था कि पता नहीं और कितने लोग इसकी चपेट में आए। हालांकि कुछ रिपोर्ट आना अभी बाकी है, लेकिन फ़िलहाल एक एक बड़ी राहत है। हालांकि इसके बावजूद जो है एहतियात बरतना ज़रूरी है। और हालांकि राज्य में पिछले एक सप्ताह में जिस तेज़ी से कोरोना मरीजों की वृद्धि हुई है उसको देखते हुए इसे हल्के में नहीं लिया जा सकता है और इसके लिए लगातार जो है लॉकडाउन का पालन करने की ज़रूरत है। सख्ती से जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन लगातार इसके लिए लॉकडाउन का पालन करवा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने भी खास इसके लिए दिशा निर्देश दिया है कि जहां पर भी कोरोना के पॉजिटिव केस अधिक पाए जा रहे हैं वहां और अधिक तेज़ी से स्क्रीनिंग करवाया जाए और उसके साथ जो भी गाइडलाइन है सरकार की ओर से, स्वास्थ्य विभाग की ओर से, उसका पूरी तरीके से पालन करवाया जाए। वहीं हम आपको बता दें कि पूरे देश में जो है मरने वालों की संख्या आठ सौ का आंकड़ा पार कर चुकी है, जबकि छब्बीस हज़ार संक्रमित पाए जा चुके हैं पॉजिटिव, कोरोना पॉजिटिव के। और हालांकि कई ऐसे भी हैं जो कि भारी संख्या में लोग ठीक भी हो रहे हैं भारत में, ये एक अच्छी बात है, लेकिन लगातार तेज़ी से जो बढ़ता हुआ आंकड़ा है वह लोगों को लगातार दहशत का माहौल लगातार उसके कारण कायम हुआ है। और इसमें पिछले एक सप्ताह में जो तेज़ी आई है वो काफ़ी डराने वाली एक तरह से ऐसे कहा जा सकता है कि ढाई सौ का आंकड़ा बिहार में पार कर चुका है। और यह लगातार जो छियासी था वो एक सप्ताह में ढाई सौ पार करना ये बहुत बड़ा सन खतरे की घंटी दिखाता है। और इससे बचने के लिए लगातार जो है बच एहतियात बरतने की ज़रूरत है और इसके लिए लगातार सख्ती भी की जा रही है। और हम आपको यह भी बता दें कि हम अभी कचहरी चौक के पास हैं और यहाँ पर हॉट स्पॉट के क्षेत्र में आने वाले सभी सड़कों को सील कर दिया गया और लगातार पुलिस बल की तैनाती की गई है और सख्ती से।